अयोग्य जगय पर निवास इस्थान अपना बनाए रखना ये भी भक्ती में दोश है रुकावट डालता तो वो ले हम जहां रहते हैं वो अयोग्य इस्थान है कि योग्य इस्थान है ये कैसे पता चले तो अयोग्य इस्थान एक बाहर होता है और अयोग्य इस्थान एक भीतर भी आदमी बना लेता है विचारों की गंदगी तुछ आकर्शन आदी तो भीतर से भी अयोग्य स्थान पे न रहा जाए और बाहर से भी अयोग्य स्थान पे न रहा जाए अपने घर में घर को तिर्थ जैसा पवित्र बनाने के लिए घर के दर्वाजे के उपर थोड़ी जगा हो तो हनुमान जी की एक तस्वीर लगा दे सामने देखते हुए और प्रात्ना कर दे ब्रभू कोई भी विकार रुपी कालने में अमारे घर में प्रवेशना करे दोनों तरफ नो बाए नो के स्वस्तिक बना दे ओम गण गणपते नमा बोलकर स्वस्तिक बना दे घरों में जहां तहां नो बाए नो के स्वस्तिक बना दे सिंदूर से या कुम कुम से गणपती जी के स्वस्तिक बनाने से शुब होता है नो बाए नो काई बनाए न बड़ा न छोटा इससे इतना इससे दोश दूर होते हैं गर में यहां से वो स्वस्तिक वाली फिटक्री वो अपने गर के हर कमरे में रखें और उसको फिर दो पांच महीने के बाद फिर बदल दें नई रखें पुराना वो हटा दिया करें पिससे घर में जो नकारात्मक उर्जा है वो दूर होती है और घर में दूप करते रहें घर में महीने में एक दो बार पानी में साबुत नमक आता है न खड़ा नमक साबुत वो थोड़ा डाल के हिला कर उस पानी से घर में फर्श साफ करें घर की नकारातम उर्जा सारी बाहर चली जाएगी पूरे घर में रोज धूप कर दिया करें न कर सके गउचनन धूप बत्ती दो तीन जला दी उस पे दो चार भूंदे घी की डाल दी पूरे घर में घुमा दिया कटोरी में या कुछ ऐसा बरतन रखें उसमें घर का वातावरन तिर्थ जैसा पवित्र हो जाएगा और चार-पांच मिनिट उस धूप के वातावरन में गहरा स्वांस लेकर बिना रुके बस स्वांस लें उतनी देर रुके फिर चालू कर देंगे महने है तो राम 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 पांच मिनिट चार-पांच मिनिट ऐसा करने से घर का वातावरन पवित्र हो जाता है भगवन में हो जाता है कभी शांत बैठके असी धारणा करें मेरे गर के चारोत तरफ भगवान के नाम का कवच है मेरी और मेरे घर के लोगों की वो रक्षा कर रहा है हरी ओमोमोमोमोमोम इस प्रकार अपने घर को पावन बनाया जा सकता है झाँ झाँ झाँ